सो जय हिंद future officers, welcome to UPPSC Wallah. So current का झटका सीरीज में आप सभी बच्चों का स्वागत है, वंदन है और अभिनंदन है। मैं अमन कुमार नामदेव। आज हम लोग 25 ऑफ नवंबर की न्यूज डिस्कस करने वाले हैं और हम लोग रिवाइज भी करने वाले हैं। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम लोग जबरदस्त तरीके से 5 से 6 दिन पढ़ते हैं और एक दिन रिवाइज करते हैं। तो रिवाइज करने के लिए जितनी भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है वो सारी की सारी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं गाइस। चलिए तो क्लास को स्टार्ट करते हैं। पीडीएफ कहां पर मिलेगा तो सबसे पहले याद रखिएगा पीडीएफ जो है अमन नामदेव सर करके ये टेलीग्राम चैनल है, यहां पर आपको पीडीएफ मिल जाएगा। ये आपको याद रखना है कहां पर मिल जाएगा, अमन नामदेव सर करके आप ही का एक चैनल है, तो यहां पर आपको पीडीएफ मिल जाएगा। क्लास को स्टार्ट करते हैं तो पिछले एक हफ्ते की सारी की सारी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट सारी की सारी न्यूज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं गाइस क्लास। तो स्टार्ट करते हैं यहां से, राइट, यस। तो you become the master, ये पुराना वाला कोटेशन है, खैर कोई ना, तो नया कोटेशन हम लोग अपनी तरफ से बना लेते हैं। कोटेशन क्या है? हाँ, मैं हमेशा बोलता हूं, he who sweats more in training bleeds less in war, हमेशा बोलता हूं, ठीक है। तो जितना भी आप संघर्ष कर रहे हो ना उसको जबरदस्त तरीके से अभी करते रहो। 10 घंटे 12 घंटे जबरदस्त तरह से चलते रहिए, चलते रहिए, चलते रहिए, थकना नहीं है, रुकना नहीं है, क्योंकि अगर रुक जाओगे, थक जाओगे तो रह जाओगे। इसलिए एग्जाम निकालना है तो लगातार निरंतर प्रयास करते रहिए। और एग्जाम की डेट आ चुकी है, 2 से 3 महीने ही श्रेष्ठ हैं और बचे हुए हैं, तो इसलिए प्लीज आप लोग current affairs को हल्के मत लीजिए, मैक्सिमम क्वेश्चंस यहां से कवर हो ही जाएंगे। चलिए तो स्टार्ट करते हैं अपन लोग current affairs के बारे में। सबसे पहले आप देखेंगे उत्तर प्रदेश जो है वो लीडिंग स्टेट बन गया है जी पूरे भारत देश का for issuing the health cards, right. Ayushman Bharat के जो कार्ड हैं, आयुष्मान भारत के, राइट, ये जो भारत मिशन के तहत जो कार्ड्स हैं, राइट, इसमें इसको देने में यूपी जो है फर्स्ट नंबर पे आ गया है, ये आपको याद रखना पड़ेगा। क्लियर है, ठीक है, ये अपन को याद रखना है। नेक्स्ट अगर आप देखें तो हीरालाल समरिया करके जो है, हीरालाल समरिया जी, राइट, यहां पर आप क्या देख रहे हैं जी, हीरालाल समरिया जो है, right, he is the chief of the central information commissioner, chief of central information commissioner, ये आपको याद रखना है। हीरालाल समरिया जी जो है चीफ बन गए जी सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमिश्नर के, बस इतना ही याद रखना है। अब इसके बारे में बहुत ज्यादा डेप्थ में अपन को नहीं जाना है, सिर्फ इतना ही याद रखना है। फिर आप देखिए जी जो चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर होते हैं इनको अपॉइंट कौन करता है जी, प्रधानमंत्री खुद करता है। फिर आप देखेंगे जी leader of opposition in the Lok Sabha जी रहते हैं इनके अपॉइंटमेंट में। तीसरा आप देखेंगे यूनियन कैबिनेट मंत्री होते हैं जो कि नॉमिनेट करवाए जाते हैं प्रधानमंत्री के द्वारा, वो भी रहते हैं। तो ये आपको याद रखना पड़ेगा गाइस, क्लियर है। नेक्स्ट अगर आप देखते हैं जी मिस साइमा वाजेद जी, राइट, मिस साइमा वाजेद, यहां पे देख देख सकते हैं she has been nominated as the next World Health Organization regional director.
साइमा वाजिद जी जो है वो हाल ही में राइट नॉमिनेट करी गई है as the next World Health Organizational regional director, right, that too for the South East Asia. ये भी आपको याद रखना है, साउथ ईस्ट एशिया के लिए ये आपको याद रखना पड़ेगा। क्लियर। नेक्स्ट आप देख सकते हैं senior IPS officer from Uttar Pradesh cadre जो है जी, यहां पर आप देख सकते हैं ये डीजी बन गए। अब डीजी कौन बने हैं जी? एसपीजी के डीजी बन गए हैं। कौन बने हैं जी? आलोक शर्मा जी, राइट। अब आप कहेंगे सर ये एसपीजी क्या होते हैं, तो ये वीवीआईपीज की सिक्योरिटी देते हैं। मैंने आपको बताया था ये मेरे खुद, मेरे खुद <laughs> जीजा जी का ही फोटो है, तो ही also works with the PM, right. तो ये जो है जी याद रखना है जी, एसपीजी लोग होते हैं। एसपीजी मतलब स्पेशल प्रोटेक्शन फोर्स। ये क्या करते हैं जी, वीवीआईपीज जैसे प्रधानमंत्री हो गए और इनका इमीडिएट परिवार जो होता है जी, उनको ये प्रोटेक्शन संरक्षण जो है प्रोवाइड करते हैं। ये आपको याद रखना पड़ेगा, संरक्षण प्रोवाइड करते हैं स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप, राइट। चलिए यहां पर एक बार और पढ़ लीजिए, स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप जो है एक संघीय एजेंसी है। ऐसा नहीं है कि इनके लिए अलग से, मतलब ये मान के चलिए पूरे भारत से कहीं से भी, चाहे बीएसएफ का बंदा हो, कोई स्टेट का सब इंस्पेक्टर हो, कोई सीआईएसएफ का बंदा हो, कहीं से भी जो है जी इनकी नियुक्ति कर दी जाती है। स्पेशल एजेंट्स होते हैं, इनकी अलग से ट्रेनिंग होती है, मतलब बहुत हार्डकोर लोग होते हैं ये जो बिल्कुल चश्मे में देख रहे हैं ना, बहुत दिमागदार लोग होते हैं। ये आपको याद रखना है, पीएम की सिक्योरिटी दे रहे हैं, कोई हल्के व्यक्ति की सिक्योरिटी नहीं दे रहे हैं, ठीक है। चलिए, तो एजेंसी है जो भारत के प्रधानमंत्री, पूर्व प्रधानमंत्रियों और उनके तत्काल परिवार के सदस्यों की सुरक्षा करती है, ये आपको याद रखना पड़ेगा, एसपीजी। क्लियर है। नाउ आप देख सकते हैं एम एस धोनी जी जो है जी ब्रांड एम्बेसडर बना दिए गए हैं, ब्रांड एम्बेसडर, ठीक है, ब्रांड एम्बेसडर काय के बन गए हैं जी, तो ये आपको याद रखना है जी, ब्रांड एम्बेसडर बन गए स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के। किसके जी? स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के ये जो है ब्रांड एम्बेसडर बन गए हैं। क्लियर है, ये आपको याद रखना है, देश के सबसे बड़े है ना ऋणदाता भारतीय स्टेट बैंक, उनके ब्रांड एम्बेसडर कौन बने जी? महेंद्र सिंह धोनी जी। क्लियर है। फिर आप देख सकते हैं जी एक मिलिट्री एक्सरसाइज हुई है जिसका नाम है मित्र, मित्र शक्ति, ठीक है, मिलिट्री एक्सरसाइज हुई है जिसका नाम है मित्र शक्ति। अब ये मिलिट्री एक्सरसाइज किस किस के बीच में हुई है? तो इंडिया प्लस श्रीलंका के बीच में हुई है। क्लियर है, इंडिया प्लस श्रीलंका के बीच में हुई है ये military exercise. Ninth edition of joint military exercise जिसका नाम क्या है जी? मित्र शक्ति 2023, to be held from sixteenth of November to twenty ninth of November 2023। ये आपको याद रखना है। और ये कहां पर हुई है जी? औंध करके जगह का नाम है, बस इतना आपको याद रखना है। क्लियर है। अब हम बात करें उत्तर प्रदेश सरकार ने अभी हाल ही में हलाल सर्टिफाइड जो भी प्रोडक्ट्स थे, हलाल सर्टिफाइड, ये आपको याद रखना है, हलाल सर्टिफाइड। और मैंने इसका पूरा मुद्दा तकरीबन 15 मिनट तक मैंने पढ़ाया था 20 नवंबर की, आप लोग चाहें तो क्लास देख सकते हैं। 19 और 20 नवंबर पे मैंने इसके बारे में पूरा का पूरा हलाल सर्टिफिकेशन क्या होता है, हलाला क्या होता है, हराम क्या होता है, मतलब ये सारी की सारी चीज जो है ना मैंने डिस्कस करके बताई थी कि भाई ये हलाल सर्टिफिकेशन को क्यों बैन करा जा रहा है। तो उत्तर प्रदेश ने हाल ही में बैन कर दिया है क्योंकि हलाल सर्टिफिकेशन एक पैरेलल सिस्टम क्रिएट कर रहा था। जब अपने पास फसाई का सर्टिफिकेशन है, आईएसआई का सर्टिफिकेशन है, तो हम हलाल का बैन क्यों कर रहे हैं, ये याद रखिएगा जी। वो सॉरी, हलाल सर्टिफिकेशन क्यों कर रहे हैं, तो ये एक प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है ना, और एक पैरेलल सिस्टम क्रिएट कर रहा है। इसलिए आपको याद रखना पड़ेगा जी, जो हलाल है हलाल this word should not be use. और इसका मीट से कोई लेना देना नहीं है, ये भी आपको याद रखना है, मीट से कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि इसका गलत इस्तेमाल करा जा रहा था, लोगों की धार्मिक आस्थाओं पर जो है ना इसका गलत प्रभाव हो रहा था, ये अपन को याद रखना है। क्लियर है? तो ये चीज हो गई। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं उत्तर प्रदेश जो बैन कर देता वही चीज है जी, इमीडिएट इफेक्ट, राइट। तो 2006 में food safety standard authority act लाया गया था जी, formalise in which it was accredited that one FSSAI and ISI will check the food quality and the specific act dealing for it, that is 3। और आप देख सकते हैं जी उसमें लिखा हुआ है दैट्स ऑल, मतलब उतना अपन को डिटेल में जाना नहीं है, राइट। चलिए फिर हम बात करते हैं जी 19 नवंबर 2023 को क्या हुआ जी, 2023 में ये ओडीआई हुआ जिसमें ऑस्ट्रेलिया जो है जी खिताब जीत गया है, किससे जी, 6 विकेट से। तो अब ये भैया इस पे क्या ही बात करी है, है ना, इसको छोड़ दो भैया, इतना ही था, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। क्लियर है। अब देखिए जी फिनटेक हब जो है ना जी उत्तर प्रदेश में बनाने की बात करी जा रही है, फिनटेक हब। अब फिनटेक हब क्यों बनाया जा रहा है, ताकि इकोनॉमिक ग्रोथ हो सके, आर्थिक व्यवस्था जो है उत्तर प्रदेश में, अपने प्यारे उत्तर प्रदेश में सुनिश्चित करी जाए। याद रखना fintech hub, fintech hub that is financial technology hub, ये आपको याद रखना है, फाइनेंशियल टेक्नोलॉजिकल हब, ये आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है। नेक्स्ट पेज पर चलते हैं, तो नेक्स्ट न्यूज क्या आएगा इस, यहां पर आप देख सकते हैं गुजरात जो है it gets what, state fish, state fish, right. Gujarat जो है जी स्टेट फिश पा गया है, उसका नाम क्या है जी, घोल। क्या नाम है जी, घोल। ये आपको याद रखना, उसका नाम क्या है जी, घोल। ये आपको याद रखना, स्टेट फिश जो गुजरात की है जी उसका नाम है घोल, ये अपन को याद रखना है। क्लियर है। तो हाल ही में स्टेट फिश लॉन्च करी गई है गुजरात में <laughs> तो उसका नाम है जी घोल, बस इतना आपको याद रखना है। फिर आप देख सकते हैं जी डिजास्टर मैनेजमेंट मैंने पढ़ाया था आपके बैचेस में, डिजास्टर मैनेजमेंट, राइट। अब इन बैचेस में मैंने आप लोगों को पढ़ाया था, क्या पढ़ाया था गाइस, याद रखिएगा, मैंने बताया था कि जो भी रिसेंट की न्यूज होती है, अगर कुछ भी गड़बड़ हो रहा है, कोई भी प्रॉब्लमेटिक हो रही है चीजें, तो याद रखना है कि आपको रिसेंट के एग्जांपल्स लिखने हैं। और ये देख लीजिए जिस तरह से भोपाल का हादसा हुआ था उसी तरह से टनल जो थी यहां पर आप देख सकते हो उसमें तकरीबन 40 से 50 लोग जो है उत्तरकाशी क्षेत्र में उत्तराखंड में फंसे हुए हैं, ये अपन को याद रखना है। तो अक्रॉस 7 स्टेट्स इस तरीके की प्रॉब्लम्स देखने को मिल रही हैं और टनल में कई सारे लोग जो हैं जी फंसे हुए हैं, राइट। तो ये डिजास्टर है, इनको रोकने का काम किसका है जी, सरकार का है, राइट। तो आप कहीं पर भी इसके बारे में बता सकते हो कि भैया उत्तरकाशी में कई सारे लोग जो है जी वो फंसे हुए हैं, that's all what you need to remember, right. तो ये जो हादसे हैं नहीं होना चाहिए, ठीक है, इसलिए अपन लोग 2-3 पॉइंट्स इसके बारे में अपने मेंस के आंसर में लिख सकते हैं। प्रीलिम्स में तो नहीं आएगा, आएगा तो यही आएगा कि रिसेंटली एक टनल का डिजास्टर हुआ है, वो कहां पर हो रखा है, तो याद रखना है कहां पर जी, उत्तरकाशी में, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट कुछ इंपॉर्टेंट स्टैटिस्टिक्स मैंने आपको बताया था, है कि नहीं। सबसे ज्यादा अगर आप देखते हैं सबसे ज्यादा यहां पे रन किसने बनाए, तो विराट कोहली जी ने बनाए। सबसे ज्यादा रन किन्होंने बनाए, विराट कोहली जी ने बनाए जी, 765 सबको मालूम है। सबसे ज्यादा स्कोर किसने करा जी, तो ग्लेन मैक्सवेल ने करा जी, 201 रन। याद रखिएगा मैक्सवेल, मैक्सवेल याद है ऑस्ट्रेलिया का तगड़ा प्लेयर है। देन बेस्ट बैटिंग एवरेज अगर आप देखेंगे तो वो है विराट कोहली जी की 95.62 runs, right. Then next one आगे बढ़ते हैं जी, बैटिंग स्ट्राइक रेट मैंने बताई दिया है तो मैक्सवेल की है। सबसे ज्यादा फोर किसने मारे तो विराट कोहली जी ने मारे। More fours in an inning तो वो हो गए मैक्सवेल साहब ने मारे। सबसे ज्यादा सिक्सटीज किसने मारे तो रोहित शर्मा ने मारे। सबसे ज्यादा बॉलिंग अगर अपन देखें तो सबसे ज्यादा बॉलिंग में आउट किसने करा तो वो मोहम्मद सामी ने करा है, राइट। सबसे ज्यादा फिफ्टीज ये मैंने बता ही दिया है जी, छोड़ दो। Most run scored in a match 771 run जो है ऑस्ट्रेलिया वर्सेस न्यूजीलैंड में बनाए गए थे, दैट्स ऑल, इसमें और कुछ खास था नहीं, ठीक है। अब हम बात करते हैं all India, all India level का, ऑल इंडिया लेवल का नेक्स्ट न्यूज। देखो थोड़ा फास्ट पढ़ा रहा हूं क्योंकि मैं मैक्सिमम न्यूज को रिवाइज करवाना चाह रहा हूं। जो भी बच्चे डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो पिछले जो 5-6 दिन की जो भी क्लासेस हो रखी हैं उन सारी को आप लोग रिवाइज जरूर करिएगा, मतलब हल्के में नहीं लेना है, उन सारी की सारी क्लासेस को रिवाइज जरूर करना है आप लोगों को, राइट। तो यहां पर आप देखते हैं all India Indira Gandhi prize money marathon, right. अब ये देखते हैं तो 19 नवंबर 2023 को the thirtieth edition of the all India Indira Gandhi prize money marathon was held in the Sangam city Prayagraj. तो हाल ही में याद रखना है जी, ये जो मैराथन हुई है ये कहां हुई है, सब लोग कमेंट बॉक्स में लिखेंगे प्रयागराज में, प्रयागराज में, प्रयागराज में, ये आपको याद रखना पड़ेगा, क्लियर है, प्रयागराज में हुई है। Then you can see here India United States of America joint exercise Vajra Prahar commences in Umroi Meghalaya. ये मैंने उमरोई करके बताया, याद रखना वज्र प्रहार जो है जी, ये जो एक्सरसाइज है जी किन किन के बीच में हो रही है जी, इंडिया और United States of America, India and United States of America कहां पर हो रही है जी, वज्र प्रहार एक्सरसाइज का नाम है, सब लोग बताना वज्र प्रहार एक्सरसाइज का नाम है। और ये किस क्षेत्र में हो रही है, तो ये हो रही है उमरोई मेघालय में। कहां पर जी, Umroi, U M R O I, Meghalaya, Meghalaya, right, Meghalaya, ये आपको याद रखना, उमरोई मेघालय, क्लियर है। तो ये भी हो गया है गाइस। नेक्स्ट वन अगर आप देखते हैं तो India United States of America joint exercise Vajra Prahar के बारे में दो तीन लाइंस इन्होंने लिख रखी है, राइट। खैर कोई बात नहीं, तो ये आपको याद रखना है जी, वज्र प्रहार कमेंसेस इन उमरोई मेघालय, ये आपको याद रखना पड़ेगा, क्लियर है। चलिए now global fisheries conference Bharat की अगर अपन देखें 2023, ये कहां पर बिगिन हो रही है जी, ये हो रही है अहमदाबाद में, राइट। तो ग्लोबल फिशरीज कॉन्फ्रेंस जो हुई है जी अहमदाबाद में हुई है, और इसी फिशरीज कॉन्फ्रेंस में जो घोल है उसको डिक्लेयर करा है स्टेट फिश के रूप में, right, state fish of Gujarat, घोल को डिक्लेयर करा है स्टेट फिश ऑफ गुजरात, ये आपको याद रखना पड़ेगा, state fish of Gujarat at global fisheries conference Ahmedabad, ये आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है। चलिए ये भी हो गया, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए। Now we move on to the next news guys. तो यहां पर आप देख सकते हैं जी कि भारत ऑस्ट्रेलिया के बीच में 2+2 डायलॉग हो रखा है जी। क्यों हुआ है? क्योंकि उत्तर प्रदेश के नहीं सॉरी <laughs> चूंकि ऑस्ट्रेलिया के जो रक्षा मंत्री हैं, फाइनेंस मिनिस्टर है, वो भी आ रखे थे मैच देखने, तो मैच देखने के साथ साथ 2+2 डायलॉग हुआ है। और ये मैंने बार बार बताया कि एक स्ट्रेटेजी लेवल का, स्ट्रेटेजिकली लेवल का एक अपने आप में एक अच्छा लेवल है जिसमें रिलेशन जो है ना और ज्यादा मजबूत हो जाते हैं, जो रिलेशंस होते हैं वो और ज्यादा मजबूत हो जाते हैं टू प्लस टू डायलॉग में। ये आपको याद रखना पड़ेगा टू प्लस टू डायलॉग में, राइट। तो यहां पर आप देख सकते हैं जी राजनाथ सिंह जी हैं, एस जयशंकर साहब हैं। अब कमेंट बॉक्स में आप लोग बताइए, चूंकि मैंने पढ़ाया है, है ना, तुम लोग बताते नहीं हो और कमेंट बॉक्स में पता नहीं क्यों नहीं लिखते हो, तो कमेंट बॉक्स में तुम सारे के सारे बच्चे बताओ कि ये दोनों कौन-कौन हैं और इन्होंने किस-किस क्षेत्र में बात करी है टू प्लस टू डायलॉग में। तो इन्होंने बात करी कि सबसे पहले हम लोग आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में क्या करते हैं जी, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को हम लोग और ज्यादा सुदृढ़ करते हैं, बहुत अच्छा बनाते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को, याद रखना पहली चीज आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। और दूसरी चीज जिसपे इन्होंने चर्चा करी तो वो याद रखना वो है साइबर डोमेन। दूसरी चीज क्या है गाइस, साइबर डोमेन, याद रखना है। दूसरी चीज क्या है, साइबर डोमेन, ये आपको याद रखना पड़ेगा, क्लियर है। नेक्स्ट आप देखते हैं सोलर पावर्ड रामायण वेसल जो है जी, सोलर पावर्ड रामायण वेसल जो है आपको देखने को मिल रहा है। तो Banaras based Alaknanda cruise under the leadership of director Vikas Malviya जो है ना कि पायनियर कर रहे हैं एक यूनिक सर्विस। और ये जो सोलर पावर्ड जो वेसल आपको देखने को मिल रहा है, रामायण वेसल जो देखने को मिल रहा है, ये हाल ही में कहां लॉन्च करा गया जी, अयोध्या में। अयोध्या में याद रखना है, कहां पर जी, अयोध्या में, ठीक है, ये याद रखना है, क्लियर है। नेक्स्ट आप देख सकते हैं नेक्स्ट न्यूज, तो माधुरी दीक्षित जी को फिफ्टी फोर्थ I F F I का मतलब खिताब दिया गया है जी। अब इस खिताब में क्या करा गया है जी, इनको ये बोला गया कि भैया आपने जो है ना कंट्रीब्यूशन बहुत अच्छा करा था, तो हमें तो वैसे भी नहीं चाहिए था इसलिए इनको दे दिया, दे तो वो मेरे को रह रहे थे, लेकिन मैंने कहा नहीं दीदी आप ही ले लीजिए, आप बड़ी हैं, है ना, आपने बहुत सारी फिल्म इंडस्ट्री में काफी अच्छा काम कर रखा है, अब ये भी मैं ही ले लूंगा तो फिर आपको क्या मिलेगा, इस तरीके की बात हो गई, क्लियर है। तो याद रखना है जी माधुरी दीक्षित जी को अवार्ड दिया गया, अवार्ड से नवाजा गया है जी। तो Madhuri Dixit honored with the special recognition for the contribution to the Bharatiya Cinema Award at the 54th IFFI। याद रखना पहले ये अवार्ड मेरे को मिलने वाला था, मैंने कहा कि दीदी आप ही ले लीजिए, आप इसकी हकदार हैं, आपने बहुत फिल्म कर रखी है जी माधुरी दीक्षित जी ने, ये आपको याद रखना पड़ेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, तो यहां पर आप देखेंगे लग्जमबर्ग, मैन लग्जमबर्ग, तो लग्जमबर्ग में अभी हाल ही में नए प्रधानमंत्री जो है जी, प्रेसिडेंट, प्रधानमंत्री, हाँ प्रधानमंत्री अपॉइंट हुए हैं। तो इनका नाम क्या है गाइस, तो याद रखना है, इनका नाम बड़ा अजीब गरीब सा है, लेकिन अपन को तो याद करना है। RO ARO में ऐसे ही पूछ ले कि भैया लग्जमबर्ग के बारे में बता दो, तो याद रखना है जी लुक फ्रीडन, क्या नाम है जी, लुक फ्रीडन, हाँ तो लुक फ्रीडन, राइट, ये आपको याद रखना पड़ेगा चच्चा के बारे में, लुक फ्रीडन। अब इसको ऐसे भी याद रख सकते हो, लुक्स और लुक, ऐसे करके लू लू, <laughs> ठीक है, लुलू, लुलु, ऐसे करके भी याद कर सकते हो। अच्छा, लग्जमबर्ग जो सिटी है इसके बारे में जो कंट्री है ये कहां पर मौजूद है ये भी आपको पता होना चाहिए। तो लग्जमबर्ग अगर आप देख रहे हैं यहां पर सेंटर में है, तो ये इसके बगल में जी जर्म देखने को मिल जाता है, तो जर्मनी, जर्मनी। अब आप लोग मेरे को ये बताइए कि भारतीय संविधान में क्या बताना है आपको कि भारतीय संविधान में ऐसी कौन सी चीज है जो हम लोगों ने जर्मनी से ली है। ये तो आप लोग पढ़े हैं ना, नहीं पढ़े हो? तो भारतीय संविधान में ऐसी कौन सी चीज है जो हम लोगों ने जर्मनी से ली है? तो याद रखिएगा लग्जमबर्ग के बगल में एक कंट्री है जर्मनी। फिर आप देखेंगे जी थोड़ा सा इसके ऊपर बगल में बेल्जियन आइसक्रीम मिल जाती है, तो बेल्जियम कंट्री हो गई। फिर इसी के थोड़ा सा नीचे आप चले जाते हैं तो आपको इटली देखने को मिल जाता है। क्या जी? इटली, राइट। तो लग्जमबर्ग जो है ना जी तीन कंट्रीज से टच करता है, एक हो गया बेल्जियम, एक हो गया इटली और एक हो गया जर्मनी। ये अपन को याद रखना पड़ेगा, इसमें कोई भी डाउट बच्चों नहीं होना चाहिए, राइट। इसमें कोई भी किसी भी तरीके का डाउट नहीं होना चाहिए। फिर हम देखते हैं जी armed forces medical college Pune to receive president's colour award, right. तो पुणे को जो है ना जी प्रेसिडेंट्स कलर के अवार्ड से नवाजा गया है, ये आपको याद रखना पड़ेगा। Award for the president's colour के अवार्ड से इसको नवाजा गया है। That's all what you need to remember, clear है। नाउ लॉन्च ऑफ प्रधानमंत्री श्री केंद्रीय as well as the प्रधानमंत्री श्री जवाहर नवोदय विद्यालय। अब हाल ही में उड़ीसा में जो है दो अलग-अलग तरह से जो केंद्रीय विद्यालय जी हैं वो लॉन्च करे गए जी। तो याद रखना है जी केंद्रीय विद्यालय कितने जी? सैंतीस प्रधानमंत्री श्री केंद्रीय विद्यालय। फिर छब्बीस जो है जी श्री जवाहर नवोदय विद्यालय, ये आपको याद रखना पड़ेगा जी इन उड़ीसा, ये आपको देखने को मिल जाता है, ये आपको याद रखना पड़ेगा जी, ये उड़ीसा में देखने को मिल जाता है, क्लियर है। तो उड़ीसा में जो है जी ये लॉन्च कर दिए गए, that's all what you need to remember, ठीक है। ठीक है, केंद्रीय विद्यालय जो होता है सेंट्रल गवर्नमेंट के जितने भी बच्चे हो, जैसे आप लोग एसडीएम बनेंगे, अब इधर से उधर तुम्हारा तबादला हुआ तो तुम्हारे बच्चे परेशान ना हो, तो इसीलिए जो है ना जी केंद्रीय विद्यालय का जो सिस्टम होता है, पढ़ाने का तरीका होता है, जो टीचर होता है उनकी क्वालिटी होती है ऑलमोस्ट सेम होती है, राइट। अगर बार बार बच्चा स्कूल बदलता है ना तो उसको प्रॉब्लम आती है स्कूली शिक्षा में, इसलिए जी ये जो केंद्रीय विद्यालय का कॉन्सेप्ट है, नवोदय विद्यालय का कॉन्सेप्ट है, बहुत ही तगड़ा और बढ़िया वाला कॉन्सेप्ट है, ये आपको याद रखना पड़ेगा। और नवोदय विद्यालय बोर्डिंग स्कूल्स होते हैं, पूरे भारत में ये चलते हैं बोर्डिंग स्कूल्स। अब अलग-अलग स्टेट्स में भी गवर्नमेंट ने, जो स्टेट गवर्नमेंट्स हैं उन्होंने अलग-अलग लेवल पे बोर्डिंग स्कूल्स भी बना रखे हैं। खैर उनके बारे में हम लोग नहीं पढ़ने वाले। तो अभी हाल ही में इतने सारे जी कहां पर लॉन्च करे जा रहे हैं जी? उड़ीसा में। That's all what you need to remember, right. Union minister for education, skill development and entrepreneurship ने इनको इनॉग्रेट करा है अक्रॉस दी उड़ीसा, ठीक है, ये याद रहेगा। अब देखिए आपसे ये पूछा जा सकता है हाल ही में एक साइक्लोन आया है, राइट, और साइक्लोन का नाम क्या है जी? साइक्लोन का नाम है M I D H I L I, right, Midhili, right. यहां पर आप देख सकते हैं जी एक साइक्लोन आया है जिसका नाम है मिधिली, और ये जो साइक्लोन है अगर आप देखें जी ये कहां पर आया है जी? बे ऑफ बंगाल में आया है, उड़ीसा वाले क्षेत्र में, बंगाल वाले क्षेत्र में और आंध्रा वाले क्षेत्र को ये टच करा है। तो ये आपको याद रखना है। नाम क्या है साइक्लोन का? मिधिली। क्या नाम है गाइस? मिधिली। क्या नाम है गाइस? सब लोग मेरे साथ बोलेंगे और कमेंट बॉक्स में लिख देंगे मिधिली। क्या नाम है जी? मिधिली, राइट, याद रखना है मिधिली, ठीक है, मिधिली, ये आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है।
फिर देखिए नेक्स्ट अगर आप देखते हैं तो ताज कार्निवल हो रखा है जी, और इसके बारे में अपन लोगों ने पढ़ रखा था जी। जो ताज कार्निवल करके फेस्टिवल है जी, it was done from the seventeenth of October से लेकर टेंथ ऑफ नवंबर, राइट। और ये कहाँ हुआ है जी? ताजमहल जहां पर है आगरा में, दैट्स ऑल, ठीक है। तो ये आपको बस छोटा सा उत्तर प्रदेश से रिलेटेड न्यूज थी तो मैंने कहा बता देता हूँ, ठीक है। अब ये सब कार्निवल्स आर्निवल्स होते हैं ना, तो इससे अच्छी चीज मालूम है क्या होता है जी, इससे अब एक प्रकार का टूरिज्म, ठीक है, ताजमहल को लेकर और टूरिज्म जो सेक्टर है ना वो थोड़ा सा बूस्ट हो जाता है, दैट्स ऑल, राइट। कि ताज कार्निवल कर रहे हैं तो भैया न्यूज़पेपर में खबरें आ रही हैं, माहौल बन रहा है, टूरिस्ट अट्रैक्शन साइट्स बन रही है अपने आप में। आगरा तो वैसे ही टूरिस्ट अट्रैक्शन साइट है, तो ये सब चीजें देखने को मिल जाता है ताज कार्निवल के अंतर्गत, क्लियर है। तो ये फोटो भी लगा हुआ है, ये मैंने आपको बता ही दिया है। फिर हम देखते हैं जी three day visit, right, to India as UNICEF goodwill ambassador. तो डेविड बेकहम साहब जो है जी, जो कि बहुत बड़े फुटबॉल लीजेंड है, जिनका नाम क्या है जी, David Beckham, Beckham, he plays gully cricket with kids in Gujarat. तो अभी ये जो है ना तीन दिन की विजिट पे आए हैं जी as the United Nations Children Education Funds goodwill ambassador, right. तो डेविड बेकहम, ये आपको याद रखना है। तो ये जो है जी reached Ahmedabad on the three day visit to India as UNICEF goodwill ambassador, ये आपको याद रखना पड़ेगा, इसको आप ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। बेकहम साहब जो है जी सचिन से भी मिले और भी कई सारे प्लेयर से मिले, बस अपन को बस जितना अपन को याद रखना है जी गुडविल एम्बेसडर है और इंडिया आए थे इसलिए न्यूज में है, इतना ही अपन को पढ़ना होता है। Is this very much clear? चलिए आगे बढ़ते हैं जी, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट न्यूज की तरफ। तो new link expressway will connect Agra Lucknow as well as the Purvanchal expressway. तो आगरा और लखनऊ को ये कनेक्ट करेगा और पूर्वांचल एक्सप्रेसवे को भी ये कनेक्ट करेगा। याद रखना है, आगरा लखनऊ को भी कनेक्ट करेगा और पूर्वांचल एक्सप्रेस को भी कनेक्ट करने वाला है। और यूपीईआईडीए जो अथॉरिटी है, दैट इज यूनाइटेड, वो sorry, Uttar Pradesh expressway industrial development authority, Uttar Pradesh expressway औद्योगिक विकास प्राधिकरण, राइट, ने आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे से पूर्वांचल एक्सप्रेसवे लिंक परियोजना की उपयुक्तता और व्यवहार्यता निर्धारित करने के लिए एक सलाहकार के चयन के लिए निविदाएं जारी करी है। बस इतना अपन को याद रखना है। ये तीन सौ इकहत्तर, three forty one kilometre long Purvanchal expressway है उत्तर प्रदेश में, जो कनेक्ट करता है स्टेट कैपिटल लखनऊ को to the eastern Uttar Pradesh, that too via Azamgarh. बस इतना ही अपन को पढ़ना था, ये आप देख लिए। तो new link expressway will connect Agra Lucknow and Purvanchal expressway, जैसा कि मैंने बताया वो लिखा हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। देखो भैया जी, जल जीवन मिशन के तहत जो हमारा उत्तर प्रदेश है जी, उत्तर प्रदेश के बारे में याद रखना है जी, तो गांवों में नल कनेक्शन देने में उत्तर प्रदेश बना जी नंबर वन। उत्तर प्रदेश बना क्या जी? नंबर वन गांव में, ठीक है, क्या देने के लिए जी? जल देने के लिए उत्तर प्रदेश क्या बना जी? नंबर वन बना, ये अपन को याद रखना है। तो जल जीवन मिशन के तहत गांव में घरेलू कनेक्शन देने के मामले में उत्तर प्रदेश देश में नंबर वन हो गया है।
ये आपको याद रखना पड़ेगा, उत्तर प्रदेश जो है जी नंबर वन हो गया है, ये आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश नंबर वन हो गया है। तो जल जीवन सर्वेक्षण अवार्ड 2023 में उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद में हाई अचीवर श्रेणी में दूसरा स्थान हासिल करा गया यूपी के द्वारा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखो कई सारी स्कीम्स हैं, ठीक है, जैसे मैंने बार बार बता रखा है जी, जो उज्ज्वला स्कीम है जी, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना, यहां पर आप देख रहे हैं, तो उज्ज्वला जो योजना है वो याद रखना है एलपीजी कनेक्शन से रिलेटेड है। उजाला योजना जो है वो एलईडी से कनेक्शन से रिलेटेड है, राइट। तो गवर्नमेंट चाहती है कि भाई सब लोग एलपीजी का इस्तेमाल करें, क्योंकि एलपीजी थोड़ा बेटर होता है, क्योंकि हमारे यहाँ गांव में महिलाएं जो हैं जी आज भी लकड़ी का इस्तेमाल करती हैं अपने घर में खाना बनाने के लिए, राइट। काउडंग का इस्तेमाल करती है अपने घर में खाना, रोटी और ये सब बनाने के लिए, जो कि हार्मफुल होता है। Is this very much clear? तो उसका जो धुआं निकलता है वो हार्मफुल होता है, तो इसलिए याद रखना जी एलपीजी कनेक्शन से संबंधित है जी प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना 2.0, और जो मंत्रालय का नाम है वो है जी ministry of petroleum and natural gas. मंत्रालय का नाम क्या है guys? Ministry of petroleum as well as natural gas, ये आपको याद रखना पड़ेगा, ministry of petroleum and natural gas. Clear है, ये हो गया। फिर हम बात करते हैं जी मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज की स्वामित्व स्कीम है, जो पंचायती राज को और बेहतर बनाने के लिए ये स्कीम लाई गई है, ये आपको याद रखना है जी। फिर हम बात कर सकते हैं महिला और बाल विकास विभाग के द्वारा, यहां पर आप देख सकते हैं महिला और बाल विकास विभाग के द्वारा जो है पोषण अभियान लॉन्च करा गया है, ठीक है। और पोषण अभियान के तहत अगर आप देखेंगे जी कई सारी चीजें देखने को मिल रही है। प्रधानमंत्री मातृत्व वंदना योजना, अब ये जो योजना है जी महिलाओं के लिए जी, महिलाओं में वो भी जो मदर बनने वाली है, राइट। तो इसमें क्या है जी सरकार के द्वारा पैसा दिया जाएगा, और इसके बारे में जितना डेप्थ हो सकता है मैंने सारा का सारा पहले की क्लासेस में बताया। अब मैं फिर से अगर एक एक स्कीम को एक्सप्लेन करना चालू करूंगा तो it will be like it is going to take lot of time, ठीक है गाइस, इसलिए आगे बढ़ते हैं। अभी मैं फटाफट बता रहा हूं आप लोगों को कि मेजर मेजर चीजें हम लोग क्या कवर कर रखे हैं ताकि आपको रिवाइज हो जाए। देखो पढ़ना इंपॉर्टेंट है नो डाउट, लेकिन पढ़ाई के साथ साथ रिवीजन ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आप पढ़ रहे हैं लेकिन रिवाइज नहीं कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं आप बैक टू स्क्वायर वन है। आपने पढ़ा रिवाइज नहीं करा, दिमाग क्या है ना ये भूल जाता है। एक हफ्ता के अभी मैंने जो तीन महीने पहले पढ़ाया था, कई बच्चे ये होंगे कि उनको वही याद नहीं होगा, ठीक है। तो याद करने पे फोकस करिए आप लोग, प्लीज हम्बल रिक्वेस्ट है, ठीक है। तो उस चीज पे आप लोग फोकस करिए। नेक्स्ट अगर आप देखें तो department of women and child development government of Uttar Pradesh ने मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना लॉन्च करी गई है। और ये जो योजना है जी महिलाओं के लिए, बच्चियों के लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, बच्चियों के लिए है ये, ये आपको याद रखना है, बच्चियों के लिए लाई गई है। और इसके बारे में भी मैंने कल की क्लास में बहुत अच्छे से बता रखा ठीक था, ठीक है गाइस। फिर अब हम आगे बढ़ते हैं तो अनपारा करके ई थर्मल पावर प्लांट जो है जी देखने को मिल रहा है सोनभद्र जिले में। कहां पर जी? सोनभद्र जिले में। अनपारा, अनपारा याद रखना है, अनपारा ई थर्मल power plant कहां पर जी? Sonbhadra, Sonbhadra district of Uttar Pradesh, Sonbhadra district of Uttar Pradesh, ये अपन को याद रखना है, Sonbhadra district of Uttar Pradesh. It is to boost availability of electricity in the states. UP राज्य विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड जो है और एनटीपीसीए जो है वो ज्वाइंटली इसमें काम करने वाले हैं। तो अनपारा जो है जी ई थर्मल पावर प्लांट कहां पर जी? सोनभद्र जिला ऑफ उत्तर प्रदेश, ये अपन को याद रखना है, ठीक है। फिर नेक्स्ट चीज जो आपको याद रखना है, तो हाल ही में नवंबर 18 से लेकर 24 तक जो है जी यहां पर आप देख सकते हैं world anti microbial resistant awareness week के रूप में मनाया गया। एंटी माइक्रोबियल रेसिस्टेंट वीक के रूप में मनाया गया। ये मैंने पहले भी बताया था, एंटी माइक्रोबियल रेसिस्टेंट वीक के रूप में एक प्रकार से बीमारियां ना हो तो अवेयरनेस क्रिएट हो कि भैया ये जो कोविड हो गया, इस तरीके से और भी और भी वायरस रिलेटेड बीमारी हो जाती है, तो भाई इन सब तरीके से बचना जरूरी है। तो ये अवेयरनेस वीक था, दैट्स ऑल। फिर हम देखेंगे जी नवंबर 21 में, ठीक है, 21 नवंबर की बात करते हैं तो 21 नवंबर को वर्ल्ड फिशरीज डे के रूप में मनाया गया। याद रखना है वर्ल्ड फिशरीज डे के रूप में। और मैंने हाल ही में बताया था कि बंगाल में आप लोगों ने देखा होगा एक नई फिश जो है जी उसको स्टेट एनिमल स्टेट फिश के रूप में घोषित करा गया है, तो उसका नाम क्या है वो आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे जल्दी से फटाफट। यस एवरीवन, कमेंट बॉक्स में आप लोग फटाफट बता दीजिए, कमेंट बॉक्स में फटाफट बता दीजिए। यस राइट, चलिए, तो it is to raise the awareness about the importance of fisheries and advocates for sustainable fishing practices to preserve maritime ecosystems and support livelihoods of millions dependent on the fisheries worldwide. ये अपन को याद रखना पड़ेगा, ठीक है, ये क्लियर हो गया। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, ब्रिटिश एकेडमी बुक प्राइज। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं जी बुक प्राइज 2023 का ब्रिटिश एकेडमी वाला लॉन्च हो चुका है। अब यहाँ पर आप देखेंगे इंडियन ओरिजिन एक ऑथर है जिनका नाम है जी नंदिनी दास। क्या नाम है जी? Nandini Das, right. She is named the winner of the 2023 British Academy book prize for her book that is Courting India's, right. क्या नाम है जी उसका नाम? C O U R T I N G India. ये आपको याद रखना है कि नाम क्या है जी, courting India, England, Mughal India and the origins of the empire. ये अपन को याद रखना है। Is this very much clear guys, है कि नहीं है बताओ। अभी सब बच्चों को लग रहा होगा कि बहुत फास्ट चल रहा है, बिल्कुल मैं तुम्हारे कमेंट पढ़ रहा हूँ। यस, आज मैं नाम नहीं लूंगा, मैंने आज कसम खा रखी है कि शनिवार का व्रत है, नाम नहीं लेने वाला हूं मैं किसी भी बच्चे का, सारे बच्चे मेरे एक समान है। <laughs> ठीक है, मजाक कर रहा हूँ, ठीक है। हाँ बताओ बताओ, यस लिखा, थोड़ा फास्ट लग रहा होगा तुम लोगों का, है बताओ, थोड़ा तेज बोलो, चिल्ला के बोलो, चिल्ला के, चिल्ला के बोलो, चिल्ला के, थोड़ा फास्ट लग रहा है ना, ठीक है, इसलिए फास्ट है क्योंकि देखो बहुत सारे current affairs हमें कवर करने हैं। मतलब मैं अभी आधे करवाऊंगा फिर छोड़ दूंगा, उससे बेहतर है कि हम लोग सारे के सारे फटाफट पॉइंटर वाइज में रिवाइज कर लें, है कि नहीं है? आप लोगों ने जो नोट्स बना रखे हैं वो तो बना ही रखे, अब पॉइंटर वाइज में आप रिवाइज कर सकते हैं। तो अब देख लीजिए जस्टिस मनोज कुमार गुप्ता साहब हैं, यहां पर आप देखेंगे जस्टिस मनोज कुमार गुप्ता साहब हैं, ये जो है जी सीनियर जज है इलाहाबाद हाईकोर्ट के, याद रखना है जी, इलाहाबाद हाईकोर्ट, वो सॉरी सीनियर जज of Allahabad High Court Justice Manoj Kumar Gupta has been appointed as the acting chief justice. इनको एक्टिंग चीफ जस्टिस के रूप में जी अपॉइंट करा गया है। तो याद रखना इलाहाबाद उच्च न्यायालय के वरिष्ठ न्यायाधीश न्यायमूर्ति मनोज कुमार गुप्ता को कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया है, क्योंकि मुख्य न्यायाधीश जो है ना जी प्रीतिकर दिवाकर जो थी पहले थी, उनको सेवानिवृत्त निवृत्त क्या बोलते हैं जी, सेवानिवृत्त कर दिया गया है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए, कभी-कभी जवान भी फिसल जाती है, ठीक है। तो लुक फ्राइडमैन के बारे में मैंने बता दिया जी, लुक फ्रीडन ये जो है लग्जमबर्ग, राइट, लग्जमबर्ग जो है जगह है, कंट्री है, इसके कौन बने जी, प्रधानमंत्री बने, ये अपन को याद रखना है। ही बिकेम दी प्रधानमंत्री ऑफ लग्जमबर्ग, ये अपन को याद रखना है जी। तो he has been elected as the new prime minister of the Luxembourg. Luxembourg एक लैंडलॉक कंट्री है और बॉर्डर किन किन से करती है, तो हाल ही में मैंने बताई दिया Belgium, France as well as the Germany, right. वो फ्रांस है, इटली मैंने बताया था ना, फ्रांस है, क्लियर है, फ्रांस है, ठीक है। अब हम देख सकते हैं जी उत्तर प्रदेश ने हाल ही में लॉन्च करी है every right for every child campaign, कि जो भी बच्चे हैं जी उनको इक्वल अपॉर्चुनिटीज दी जाए, ये आपको याद रखना है जी। उत्तर प्रदेश सरकार ने लॉन्च करी है every right for every child campaign to ensure equal opportunities for the students, ये आपको याद रखना है, इक्वल अपॉर्चुनिटीज स्टूडेंट्स को दी जाए, उसके लिए every right for every child campaign को जारी रखा गया है, ये अपन को याद रखना है। क्लियर है गाइस? तो ये आप लोगों ने देख लिया। अब देखिए हाल ही में यूपी में काफी ज्यादा काम हो रखे हैं महिलाओं को लेकर, तो मेजर मेजर हम लोग पॉइंटर्स डिस्कस करेंगे। ये डायरेक्ट न्यूज़पेपर में आ रखा था इंडियन एक्सप्रेस में, तो मेजर मेजर चीज अपन देखते हैं। तो विमेन पीएसी बटालियन बनाने की बात करी गई जी, वो भी कहां पर, बड़ौन में, लखनऊ में और गोरखपुर में, बस ये दो तीन जगहों पर, ठीक है। फिर आप देख सकते हैं बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के तहत बहुत सारे बच्चियां जो हैं वो लाभान्वित हुई हैं, तो ये भी एक अच्छी स्कीम है, बहुत अच्छी स्कीम है, बल्कि वरदान है कई उन लोगों के लिए जो बहुत ज्यादा पुअर हैं, राइट। तो ये आप याद रखिएगा 1.90 करोड़ डॉटर्स को इससे फायदा हुआ है। फिर free education for girls till graduation level, right. Then under मुख्यमंत्री सामूहिक विवाह योजना more than 3.10 lakh couples married, right, ये अपन को याद रखना है जी। 2 लाख महिलाएं बेनिफिट हुई हैं जी एज पर दी प्रधानमंत्री स्वनिधि स्कीम, राइट, तो ये हो गया। फिर आप देख सकते हैं जी चार हजार पांच सौ पिंक टॉयलेट जो है महिलाओं के लिए बना रखी है जी अर्बन एरियाज में, ठीक है। फिर हम देख सकते हैं एस्टेब्लिशमेंट ऑफ वन एडिशनल महिला थाना, महिला चौकी, counselling centre in every district, ये अपन को याद रखना है कि एस्टेब्लिशमेंट ऑफ वन एडिशनल महिला थाना, महिला चौकी, काउंसलिंग सेंटर जो है हर जिले में बना रखा है, ये भी आपको याद रखना है। फिर इसके अलावा आप देख सकते हैं महिलाओं का cyber cell, formation of women cyber cell that too at the eighteenth regional headquarter, ठीक है, ये अपन को याद रखना है जी। महिलाओं का साइबर सेल लॉन्च करा गया है जी, फॉर्म करा गया है एट एटीन्थ रीजनल हेडक्वार्टर्स, ठीक है, ये अपन को याद रखना है जी। और इसके अलावा तो कुछ खास नहीं है, गवर्नमेंट ने यही बोला है कि भैया जो गोल्ड मेडल पाएगा वो डीएसपी बनेगा, तो इस तरीके से उन्होंने मतलब और भी चीज के एशियन गेम्स में जो अभी 2023 के हो रखे हैं जी, जो भी गोल्ड मेडल्स पा रखे हैं जी उत्तर प्रदेश के खिलाड़ी, उनको डीएसपी की पोस्ट मिल जाएगी, बस बात खत्म, ऐसे रिवार्ड, समझ रहे हो। तो ये भी देख रहे हो आप लोग, माहौल बना के रखा हुआ है। फिर आप नेक्स्ट न्यूज की तरफ चल सकते हैं। तो यहां पर क्या हुआ है हाल ही में, मतलब गवर्नर ने, गवर्नर क्या करता है जी, बिल रोक देता था, ठीक है। जैसे कोई स्टेट पास करा है बिल, पंजाब ने कोई बिल बनाया, अब गवर्नर के पास गए, गवर्नर ने कहा हम नहीं साइन करेंगे, हम तो इस पे समोसा खाएंगे। <laughs> गवर्नर क्या बोलता है, हम तो इस पे समोसा खाएंगे। तो गवर्नर ये सब चीजें बोलेगा तो ये दिक्कत क्रिएट कर देगी। इसीलिए याद रखना है जी, सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि गवर्नर अगर रोकता है तो वो वैलिड रीजन देगा, ठीक है। गवर्नर अगर बिल को रोकता है तो वो वैलिड रीजन दे, वैलिड रीजन देना बहुत जरूरी है, तो ये आपको याद रखना है। तो इसलिए बोला गया है आर्टिकल 200 जो है जी वो गवर्नर को पावर देता है, क्या, कि वो किसी भी बिल को सरकार के रोक सकता है। वो इसके बारे में मैंने जितनी भी प्रोसेस थी वो सारी की सारी डिटेल में बता रखी है, आई बात समझ में। तो इसलिए आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, governor can not be at liberty. Supreme court ने यह बोल दिया है कि भैया जो भी बिल है उसका वैलिड रीजन आप दीजिए, ठीक है, अगर आप रोक रहे हैं तो, क्योंकि अगर आप ऐसे रोकेंगे तो प्रजातंत्र का क्या होगा, डेमोक्रेसी का क्या होगा, of the people, for the people, by the people, तो किसके द्वारा करा गया है जी, किसके द्वारा, ये जो है जनता के प्रतिनिधि के द्वारा। अब प्रतिनिधि अगर कोई बिल बना रहे हो तुम ऐसे ही बार बार रोकते रहोगे तो सरकार काम कैसे करेगी, गवर्नमेंट काम कैसे करेगी, आई बात समझ में, जो प्रतिनिधि हैं वो काम कैसे करेंगे। That is the main reason behind it. I hope you are getting my point. Is this very much clear all the future officers? Yes, बताइए। हाँ जी, yes, I am watching your comments but not हाँ telling your names. Okay, is this very much clear guys? हाँ जी, ठीक है, तो ये समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, राइट। तो deep fake ads with celebrities raised red flags. हो क्या रहा है, मैंने कल भी बताया कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का बहुत ज्यादा मिसयूज करा जा रहा है और हाई लेवल पे मिसयूज हो रहा है, मतलब थोड़ा बहुत नहीं, हाई लेवल पर। हो क्या रहा है कि अभी हाल ही में मैंने आपको पहले भी बताया था कि शाहरुख खान एड में ये बता रहे हैं कि भैया जो ड्रीम इलेवन है, ठीक है, ये अच्छी चीज है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है और हर व्यक्ति को कुछ ना कुछ फायदा होता है। अब इन्होंने ये बोल दिया हर व्यक्ति को फायदा होता है, और ये तो आपको मालूम है, और ये शाहरुख खान ने नहीं बोला है, शाहरुख खान के चेहरे का इस्तेमाल करा गया है, समझ रहे हैं आप, विराट कोहली के चेहरे का इस्तेमाल करा गया है, राइट। और वो इस तरह से बोलता है जैसे कि सही में बोल रहा है। जैसे कल को मान के चलिए कि अमन नामदेव सर नहीं पढ़ा रहे हैं यहाँ पे, अमन नामदेव सर का पुतला पढ़ा रहा है, जैसे अभी भी अगर देखा है ना तो सही में पुतला पढ़ा रहा है, मैं डीपफेक टेक्नोलॉजी से बना हुआ हूँ, लग नहीं रही है, लग गई <laughs> ठीक है, एग्जाम्पल दे रहा हूं कि डीप फेक टेक्नोलॉजी में क्या होता है जी, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज करके डॉक्टर्ड वीडियोस बना दिए जाते हैं। आई बात समझ में, तो उसका बहुत ज्यादा मिसयूज हो सकता है। तो इसलिए गवर्नमेंट ने कहा है कि भैया ये सब रोको, दिक्कत हो जाएगी, और इस तरह से आप कुछ फिल्ट्रेशन चालू करिए कि ये जो भी वीडियोस है ये सारे के सारे बैन हो जाए, वहीं के वहीं बैन हो जाए, that's all, that's all, right. तो ये आपको याद रखना है, क्लियर है। अब देखिए एक और चीज जी, जस्टिस फातिमा बीवी जी जो थी, जस्टिस फातिमा बीवी, फातिमा बीवी जो थी जस्टिस, राइट, ये भारत की पहली जस्टिस बनी थी, सुप्रीम कोर्ट की फर्स्ट वुमेन जज बनी थी, इंडियन कोर्ट ऑफ जस्टिस नहीं है, मतलब ये जो है ना जी चीफ जस्टिस नहीं है, यहाँ पे फर्स्ट जज बनी थी बस, ठीक है। अब पहली जज बनी तो बहुत बड़ी बात है। और ये कहां से बिलोंग करती थी, केरला से, ठीक है। बस इसके बारे में आप लोग इतना याद रखिएगा, क्लियर है, ठीक है। चलिए ये हो गया। फिर आप देख सकते हैं जी अपने उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश के भी कहां पर जी, बताइए जरा कौन सी जगह पर ये फेस्टिवल हुआ है जहां पे धन्नो आई है? हेमा मालिनी जी प्रेजेंट है, मोदी जी प्रेजेंट है और भाई साहब भी योगी आदित्यनाथ जी भी बड़े खुश हो रहे हैं, वो भी देख देख के उन्होंने कहा बड़ा मजा आया, अच्छा डांस था, समझ रहे हो? मतलब द पॉइंट इज दैट कि मीराबाई जन्मोत्सव देखने को मिलता है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी फैसिलिटेट करते हैं, actor BJP MP Hema Malini ji during the Mirabai Janmotsav, that too everyone knows Mathura, Mathura, ठीक है, कहां पर जी? मथुरा में। क्लियर है, ये भी हो गया है जी। अब हम आगे बढ़ते हैं तो भारत ने कनाडियाई नागरिकों के लिए ई वीजा सेवा जो है बहाल कर दी है, मतलब इलेक्ट्रॉनिकली वीजा जो है अलाउड है, अब अलाउड करा गया है भारत के द्वारा, ये अपन को याद रखना है। तो भारत ने करीब दो महीने की रोक के बाद कनाडाई नागरिकों के लिए इलेक्ट्रॉनिक वीजा सेवा जो है बहाल कर दी है। भारत ने ऐसे समय में ई वीजा फिर से शुरू करने की घोषणा की है जब बुधवार को ही प्रधानमंत्री मोदी जी और कनाडा के प्रधानमंत्री जो जस्टिन ट्रूडो है, याद रखना है जी, जस्टिन ट्रूडो जो है जी जी ट्वेंटी की वर्चुअल बैठक में आमने सामने बैठे हुए थे। तो भारत ने कहा कि भैया हम लोग अपने रिलेशंस को अच्छे बना के रखते हैं, फालतू का लड़ाई करने से, झगड़ा करने से, कट्टी करने से कुछ नहीं होने वाला है। क्या जी, लड़ाई करने से, झगड़ा करने से, कट्टी करने से कुछ नहीं होने वाला है। हम लोग जो है जी एक दूसरे के साथ अच्छा सा सामंजस्य बना के रखते हैं। तो इसीलिए जो है यहां पर आप देख सकते हैं ई वीजा अलाउ करा गया है, ठीक है, याद रखना है। अब देखो आपसे क्वेश्चन ऐसा पूछा जा सकता है कि कौन सा भारत का स्टेट है, कौन सा स्टेट है भारत का जिसने, मतलब ये मान के चलिए कि अप्रूव करा है जी बिल रेजिंग वो सॉरी जो रिजर्वेशन है वो पचास प्रतिशत से पैंसठ प्रतिशत कर दिया है, कौन सा भारत का ऐसा स्टेट है? तो यहां पर आप देखेंगे कि बिहार गवर्नर अप्रूव करते हैं bill raising reservation that too from fifty percent to sixty five percent, ये आपको याद रखना है। तो बिहार गवर्नर राजेंद्र विश्वनाथ जी आर्लेकर, इन्होंने अप्रूव करा है state government's Bihar reservation amendment bill which was passed unanimously by the state legislature during recently concluded winter session, during recently concluded what winter session, ये आपको याद रखना है। आई बात समझ में? तो ये मेन चीज थी कि भाई बिहार में ये देखने को मिलता है, तो बिहार गवर्नर ने अप्रूव करा है bill raising reservation that too from fifty percent to sixty five percent. अब इसके अंतर्गत क्या क्या है तो एक बार आप लोग चाहें तो मतलब इसको रीड कर सकते हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता कि भाई इतना रीड करने की जरूरत है। अब इतना ही आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा। यूपी में अपन बिहार पीएससी तो नहीं दे रहे, बिहार पीएससी देते तो इस बिल के बारे में बहुत जबरदस्त तरीके से हर छोटे छोटे टॉपिक पढ़ते, लेकिन मुझे नहीं लगता कि ये टॉपिक पढ़ने की जरूरत है। आई बात समझ में? अब आगे बढ़ते हैं जी, इसके बारे में और भी चीजें लिख रखी है कि क्या क्या हुआ है, कितना परसेंट इंक्रीमेंट हुआ है, तो ये सब आप लोग एक बार रीड करना हो तो कर लेना, but I don't think think that it is important. और लास्ट क्लास में मैंने आप लोगों को इसके बारे में काफी कुछ डिटेलिंग में बता भी रखा था, ठीक है। Is this very much clear guys? Yes future officers.
हाँ पक्का, चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अब आगे बढ़ते हैं फिर से, राइट। तो एक्सरसाइज ऑस्ट हिंद 2023, ठीक है, तो ऑस्ट्र हिंद जो है देखने को मिली एक्सरसाइज। भारत अमेरिका के बीच में शुरू हुआ वज्र प्रहार, 20 दिन तक चलेगा युद्ध अभ्यास का 14वां संस्करण, याद रखना है जी। तो भारत अमेरिका के बीच शुरू हुआ था वज्र प्रहार, अब 20 दिन तक चलेगा युद्ध अभ्यास का 14वां संस्करण। तो ये तो हो ही गया वज्र प्रहार के बारे में। अब ये ऑस्ट्रेलिया और इंडिया के बीच में हुआ है। अब ये ऑस्ट्रेलिया और इंडिया के बीच में जो हुआ है ना जी, ये कहाँ हुआ है? तो ये जो हो रहा है जी ऑस्ट्रेलिया में नहीं हो, ऑस्ट्रेलिया में ही हो रहा है, ये मैंने पहले भी बताया था, ऑस्ट्रेलिया में ही पर्थ में हो रहा है, पर्थ में, पर्थ, पर्थ करके उनके शहर का नाम है पर्थ, ऑस्ट्रेलिया में। एडिलेड, पर्थ करके और भी कई सारी सिटीज है, अगर आपको मालूम हो तो कमेंट बॉक्स में लिखिए कि ऑस्ट्रेलिया से कहाँ कहाँ कौन कौन सी सिटीज है। कैनबेरा करके सिटी है, ग्रेट बैरियर रीफ वहां पे मौजूद है, विक्टोरिया डेजर्ट वहां पे मौजूद है, है कि नहीं है? तो बहुत सारी चीजें ऑस्ट्रेलिया के पास में मौजूद है, वो सारे के बारे में जो भी आपको मालूम है, जो भी आसपास है वो जरूर आप कमेंट बॉक्स में लिखिए। क्लियर है guys? Is this very much clear? तो ये मैंने मेजर मेजर पॉइंट्स बताए आपको। अब आगे बढ़ते हैं गाइस, यहां पर आप देखेंगे जी director general of civil aviation imposes penalty of 10 lakh on Air India. तो अब एयर इंडिया को पेनल्टी मारी है, बस वही चीजें थी न्यूज में, वो हम लोगों ने बता दिया है, उसमें और कुछ खास है ही नहीं है, राइट। चलिए नाउ नेक्स्ट, पंकज आडवाणी जी जो है जी, ये जीते हैं वर्ल्ड बिलियर्ड चैंपियनशिप, और ये जो है ना पहली बार नहीं, ये 26वीं बार, ट्वेंटी सिक्स्थ टाइम जीते हैं, ट्वेंटी सिक्स्थ टाइम ये आप देखने को मिल रहा है जी। पंकज आडवाणी जी जो है जी, पंकज, अरे भाई पंकज आडवाणी जी जीते हैं, राइट, 26वीं बार, ये आपको याद रखना पड़ेगा। Pankaj Advani wins world billiard championship for the record twenty sixth time. Is this very much clear guys, है ना जी? तो clinch the IBSF right world billiard championship title that to in Doha 21 November 2023, marking impressive record of twenty sixth victory. ये हमें याद रखना है गाइस, क्लियर है? ये अपन को याद रखना है। Is this very much clear guys? ठीक है, फिर हम बात करते हैं he wons world billiard championship for the record twenty sixth time. In the final he outplayed compatriot Saurabh Kothari with score of this this and all. तो ये सब हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं जी, जम्मू कश्मीर में हाल ही में, ठीक है, जो सैफरन था, सैफरन मतलब जानते हो ना जी, सैफरन क्या होता है? केसर, और केसर की खेती होती है। अब ये जो खेती होती है, जो मिट्टी होती है, उसको क्या बोला जाता है जी? कारेवास, कारेवास, कारेवास बोला जाता है, कारेवास, राइट। तो जम्मू कश्मीर सैफरन और किश्तवाड़ जिला, याद रखना है किश्तवाड़ जिला जी रिसीव क्या करता है जी? जीआई टैग। ये आपको याद रखना है, क्या रिसीव करता है? जीआई टैग रिसीव कर दिया जाता है, इसको दे दिया जाता है। तो saffron of Kishtwar district receives what? GI tag from geographical indications registry, that too from the GI registry. ये हमें याद रखना है, जीआई रजिस्ट्री, ये अपन को याद रखना है। तो legendary most expensive harvest of saffron, जिसको हम पॉपुलरली क्या बोलते हैं जी, कुमकुम जो है जी, उसको ये दिया गया है। और यही नहीं है, इसके अलावा मैंने बताया जम्मू कश्मीर में काफी सारी चीजें जिनको जीआई टैग्स दे रखे हैं जी।
कौन कौन सी चीजें जिनमें से आप देखेंगे कणी shawl, Kashmir pashmina, Kashmir paper mache, then देखेंगे वॉलनट वुड कार्विंग हो गया, फिर आप देखेंगे जी खत्म बंद हो गया, फिर आप देखेंगे जी कश्मीरी हैंड नोटेड कारपेट हो गया, ऐसी सैफरन तो मैंने अभी बता ही दिया है। Is this very much clear? तो आप लोग चाहे ना ये देखो एक दो बार पढ़ लिया करो, रिसेंट में जो भी जीआई टैग मिल रहे हैं तो उनके बारे में दो तीन लाइंस आप लोग पढ़ लेंगे तो बेटर रहेगा। जैसे कार्यवास के बारे में मैंने बताया तो वो वहीं होता है और वर्ल्ड में भी वहीं पर होता है, है कि नहीं है। सैफरन कल्टीवेशन जिसको हम बोलते हैं, क्या बोलते हैं, केसर। केसर दूध में डाल के पिया जाता है, काफी फायदेमंद भी होता है, है ना। बच्चों बच्चों को भी बचपन में दिया जाता था, माताओं को भी जब बेबी वेबी होता है तब दिया जाता है, तो उसके अपने अपने आप में हेल्थ बेनिफिट्स। आई बात समझ में गाइस, क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग राइट नेक्स्ट न्यूज की तरफ। तो यहाँ पे आप देखेंगे दीप्ति बबूता फर्स्ट महिला है जी जिन्होंने बैक कराई जी Dahan prize for the Punjabi literature. तो दीप्ति बबूता जो है जी पहली भारतीय बन गई है, महिला बन गई है जिन्होंने बैक क्या कराई जी Dahan prize that too for the Punjabi literature. ये अपन को याद रखना है जी। फिर आप देखेंगे जी आईसीसी ने हाल ही में बैन कर दिया है ट्रांसजेंडर प्लेयर को, राइट। तो ट्रांसजेंडर महिला, पहली ट्रांसजेंडर महिला तो नहीं बोले, पहली ट्रांसजेंडर जो प्लेयर थी जिनका नाम क्या है जी, डैनियल मैकगै मैकमैक, राइट। तो डैनियल मैकमैक, राइट। तो यहां पर आप देखेंगे जी इनको भी इवन मतलब सबको ही अंतरराष्ट्रीय खेल में इन्होंने कहा कि भैया बैन करते हैं हम। क्यों बैन करते हैं उसके बारे में भी मैंने बहुत अच्छे से, मतलब बहुत अच्छे से बताया था गाइस, प्लीज, है ना। तो अभी बस न्यूज को हम सरसरी निगाहों से देख रहे हैं बस, दैट्स ऑल, राइट। अगले बार की जो सैटरडे की क्लास रहेगी, इस बार देखो काफी सारे क्वेश्चंस नहीं आ रखे थे इसलिए, लेकिन अगली बार की जो सैटरडे की क्लास रहेगी उसमें हम लोग इनमें से क्वेश्चन आंसर्स भी निकालेंगे, जितना हो सकता है क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में हम सारी की सारी चीजों को डिस्कस करेंगे, तकरीबन सौ क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। अभी मैंने टीम बनाई है, अब टीम में क्वेश्चंस आएंगे, अच्छे क्वेश्चंस आएंगे तो हम लोग उन पे डिस्कशन भी करा करेंगे और direct question answer format. Is this very much clear? अभी बस रिवाइज कर लो कि हाँ अमन सर ने ये ये बताया। जैसे ही आपके सामने, जैसे ही आपके सामने क्वेश्चन और आंसर आएगा तो आपको याद आएगा कि हाँ अमन सर ने ये एक्सरसाइज बताई थी, ये इससे संबंधित है। जैसे आप देखिए जी उत्तर प्रदेश टॉप है टैप कनेक्शन में, तो नल से जो पानी आ रहा है उसमें उत्तर प्रदेश अच्छा नंबर, अच्छा स्थान हासिल कर रखा है। आपसे इवन ये पूछ लेंगे कि भैया हाल ही में एक बंदा था जिसने तगड़ा वाला स्कोर मार्क करा था, राइट, जिनका नाम क्या था, मोहम्मद शमी, राइट। स्कोर कौन सा वाला जी, बॉलिंग वाला, जिसमें इन्होंने काफी सारे लोगों को, सात लोगों को एक ही मैच में आउट करा। आई बात समझ। तो इनके नाम पे हाल ही में क्या खोला गया है जी, एक मिनी स्टेडियम खोला गया है, जिम्नेशियम। तो इनके खुद के क्षेत्र में खोल दिया गया है और ऐसा सिर्फ यहाँ पे नहीं हुआ है, और भी अलग-अलग क्षेत्र में देखने को मिलता है। तो देख सकते हैं जी district administration of Uttar Pradesh Amroha, याद रखना है जी, district administration of Uttar Pradesh Amroha, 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 right, Amroha, ठीक है, has decided to forward a proposal to the state government for the construction of mini stadium. Mini stadium मतलब छोटे-छोटे स्टेडियम अलग-अलग क्षेत्र में, ताकि लोग बाग बच्चे जो हैं जी खेलें, खेलना भी जरूरी है। ये जो कहावत बोली जाती है ना जी कि पढ़ोगे लिखोगे बनोगे नवाब और खेलोगे कूदोगे बनोगे गंवार। देखो भाई कोई भी ऐसे गंवार नहीं बनता है, अगर गंवार बन रहे होते तो ये गंवार नहीं होते।
ये बात समझ में? लेकिन बात ये होती है कि हमारे यहाँ प्रॉब्लम ये है कि भैया वो उनने सोच लिया है कि खेलोगे कूदोगे बनोगे स्टार, उनको ये लग रहा है, तो इस चक्कर में वो पढ़ाई भी छोड़ देते। तो भाई पढ़ाई नहीं छोड़ना है, दोनों काम करो, लिमिट में करो, दो घंटे खेल लो, तीन चार पांच घंटे पढ़ लो, और क्या है जीवन में, यही तो चीजें हैं, है कि नहीं है? तो ये दो तीन चीज आप लोग <laughs> क्लियर रखिए, अगर आप लोग भी खेलते तो बेटर है। और जो बच्चे हैं, बच्चों को मेरा ये मानना है कि बचपना खेल लेना देना चाहिए, मतलब इतना कॉम्पिटिशन हाई होता जा रहा है समय के साथ साथ, तो इसलिए भाई बच्चों को अपॉर्चुनिटी देना ही चाहिए, ठीक है। और ये सब जो चीजें जी अपॉर्चुनिटी देने के लिए कि मिनी स्टेडियम बना दिया है जी, है ना, जिम्नासियम बना दिया है जी, that too in the ancestral village of Shami, right, जो कि फास्ट बॉलर है मोहम्मद सामी, सामी, राइट, ठीक है। ये भी हम लोगों ने देख लिया है जी। ललितपुर बल्क ड्रग पार्क में शोध व नवाचार को मिलेगा बढ़ावा, राइट। तो ये आपको याद रखना है, ललितपुर में बहुत बड़ा बल्क ड्रग पार्क बन रहा है, लखनऊ में मैंने बता ही दिया है जी, और बढ़ावा मिलने वाला है। और ये जो है ना जी, ये जो पार्क है ना, कम से कम आने वाले समय में 196 देशों में जो अलग-अलग दवाइयां बन रही है ना, उनको भी कॉम्पीट करेगा और जेनरिक मेडिसिन बनाएगा, और काफी सारे लोगों को ये एम्प्लॉयमेंट भी जनरेट करके देगा। आई बात समझ में? तो ये चीज महत्वपूर्ण है, ये भी आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है। तो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने इस बल्क ड्रग पार्क को अंतरराष्ट्रीय स्तर मानकों के अनुसार या अनुरूप तैयार करने के निर्देश दिए हैं, ताकि भारत ही नहीं 196 देशों के लिए उत्तर प्रदेश सस्ती सस्ती मेडिकल दवाएं जो है जी प्रोवाइड करवाए। और ये कहां पर खुला है जी? ललितपुर में, ललितपुर, ललितपुर में, ये आपको याद रखना है, ललितपुर में, ठीक है। ये हो गया। अब ये न्यूज इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। टू प्लस टू डायलॉग के बारे में मैंने बता ही दिया है। अब देखिए यहां पर एक और चीज है जी, यूपी बिहार ने रिप्लेस कर दिया है केरला को। अब देखो पहले क्या होता था, जो गल्फ कंट्रीज होती थी ना, गल्फ कंट्रीज, राइट, अब यूपी और बिहार ने, बिहार ने क्या कर दिया है जी, रिप्लेस कर दिया है। किसको रिप्लेस कर दिया है जी? केरला को, ठीक है। पहले केरला जो था वो बहुत सारे मैक्सिमम जो है ना जी, याद रखिएगा जी, मैक्सिमम, मैक्सिमम लोगों को वहां पे भेज देता था गल्फ कंट्रीज में। और गल्फ कंट्रीज में हमारे लोग जो है जी, लेबर क्लास हो चाहे मिडिल क्लास, इंटेलिजेंस क्लास हो, वो सारे के सारे वहां पे काम करते थे। लेकिन अब हुआ क्या है जी, यूपी और बिहार ने सरपास कर दिया। ये बस अपन को याद रखना पड़ेगा, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए। यूपी बिहार ने सरपास कर दिया, ठीक है। तो ये महत्वपूर्ण है। यूपी बिहार हर चीज में सरपास करने में वैसे ही तुम लोग जानते हो आगे, सबसे ज्यादा आईएएस यहीं से मिलेंगे, ठीक है, सबसे ज्यादा प्रधानमंत्री भी यहीं से मिलेंगे। और आप लोग देख सकते हैं फ्यूचर ऑफिसर्स जो हैं आप लोग बैठे हुए, ये भी यहीं से देखने को मिलने वाले हैं, राइट। चलिए ये भी हम लोगों ने देख लिया है। हरियाणा में प्राइवेट जॉब का 75% कोटा जो है ना जी, कोर्ट ने रद्द कर दिया है, असंवैधानिक बता दिया है जी हरियाणा में प्राइवेट जॉब का। तो ये अब हाल ही में छोटा सा क्वेश्चन अगर आ जाता है तो आप लोग बताना चाहें तो बता सकते हैं, दैट्स ऑल। फिर आप देखेंगे जी women sky diver, she jumps from 21,500 feet in front of the Mount Everest, that too, and she made a new record. और जो वुमेन इंडियन स्काई डाइवर है उनका नाम क्या है जी? शीतल महाजन, शीतल महाजन, शीतल महाजन, ठीक है, ये आपको याद रखना है। First women in the world to jump from the 21,500 feet in front of the Mount Everest, ये अपन को याद रखना है शीतल महाजन के बारे में, ठीक है। फिर आप देख सकते हैं former Indian cricket captain Sourav Ganguly named brand ambassador of the West Bengal. अब पहले कौन थे जी ब्रांड एम्बेसडर? शाहरुख खान। अब हाल ही में कौन बन गए जी? सौरव गांगुली। ये अपन को याद रखना है, सौरव गांगुली जो है हाल ही में बन गए हैं brand ambassador of what? West Bengal. ये आपको याद रखना है, brand ambassador of West Bengal कौन बन गए जी? सौरव गांगुली बन गए, ठीक है। फिर हम बात करते हैं United Arab Emirates, right, inaugurated world's largest single site solar power plant ahead of the COP 28। तो यूएई जो है उसने इनॉग्रेट करा है वर्ल्ड का largest single site solar power plant को, राइट। और ये जो सोलर पावर प्लांट आपको देखने को मिल रहा है जी, इससे क्या होगा जी, जो क्लाइमेट चेंज है, जो हम बोल सकते हैं जलवायु संयंत्र जो है, जो जिसमें चेंज देखने को मिलता है जी, उसको ये कंट्रोल करने में बहुत ज्यादा मददगार साबित होगा, ये अपन को याद रखना पड़ेगा। Is this very much clear guys? Is this also very much clear, right? तो इसके बारे में भी मैंने काफी डेप्थ में पढ़ा रखा था आप लोगों को। अब आगे बात करते हैं, ये देखो वही लिखा हुआ है ना जी, यूएई के मसदार करके जगह है, मसदार करके, उसमें ये ओपन करा गया, मसदार करके जगह है, क्षेत्र है, वहां पर ये ओपन करा गया world's largest single site solar power plant that too ahead of COP 28। अब कॉप 28 क्या होता है जी? कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज। ये कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज की मीटिंग होती है और इस मीटिंग के तहत, इस मीटिंग के तहत बहुत सारी चीजें डिसाइड करी जाती है। याद रखना, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज की जो मीटिंग्स होती हैं, इन मीटिंग के तहत क्या होता है जी, जलवायु जो प्रॉब्लम्स है, जो हम बोलते हैं क्लाइमेट चेंज की समस्या है, वो सारी की सारी यहाँ पर डील करी जाती है इसके तहत। फिर आप देख सकते हैं जी, CAG of India Girish Chandra Murmu ji जो है इलेक्ट कर गए as the vice chairman of the United Nations panel of the external auditors. तो सीएजी जो है भारत के गिरीश चंद्र मुर्मू साहब, इनको इलेक्ट करा गया as the vice chairman of the United Nation panel of external auditor, ये हमें याद रखना पड़ेगा, ठीक है। फिर ये हो गया है। फिर आप देख सकते हैं जी, हाल ही में एक नदी है जिसके बारे में मैंने बहुत कुछ बताया था और आप लोगों ने पूछा था, तो सतलज नदी के किनारे एक मेटल मिला है जी, राइट, एक एलिमेंट मिला है, एलिमेंट बोलेंगे अपन, मेटल एलिमेंट मिला है, एलिमेंट मिला है। और एलिमेंट का नाम क्या है जी? तो एलिमेंट का नाम है टेंटेलम, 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 राइट। तो पंजाब की सॉइल में आसपास ही आपको देखने को मिलेगा जी, ये सतलज रिवर बेसिन में, राइट। तो this source of tantalum in Sutlej is not yet clear right now, but the thing is that कि जो टेंटेलम है ये एक रेयर अर्थ एलिमेंट है। मैंने आपको पहले भी बताया है, जो टेंटेलम है रेयर अर्थ एलिमेंट है और ये इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री में, इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री में, इंडस्ट्री में इसकी बहुत ज्यादा उपयोगिता देखने को मिल जाती है, राइट। रेयर अर्थ एलिमेंट है। अब इसकी खास बात क्या है जी, इलेक्ट्रॉनिक में भी जो कैपेसिटर्स बनते हैं, राइट, जैसे आप जितने भी ये जो लाइट्स देख रहे हैं, आपके रिमोट कंट्रोल्स देख रहे हैं, आपके टीवी देख रहे हैं, तो ये इंस्टेंट एनर्जी एकदम से प्रोवाइड करता है। तो कैपेसिटर की क्वालिटी इंप्रूव करने में जो टेंटेनियम करके रेयर अर्थ एलिमेंट है, ये बहुत ज्यादा हेल्पफुल या मददगार साबित होता है, ये अपन को याद रखना पड़ेगा। Is this very much clear guys?
Is this very much clear? इसमें कोई डाउट तो नहीं है ना, नहीं होना चाहिए, राइट। ठीक है, तो ये हो गया। तो it could be due to the movement of tectonic plates in the Himalayan region, उसके कारण ये जो है रेयर अर्थ देखने को मिल जाता है। क्लियर है। सतलज के बारे में मैंने बता ही दिया, तो origin it starts from the lake Raxtal, right, in Tibet near Mount Kailash, ये अपन को याद रखना है जी। ट्रिब्यूटरीज आप देखेंगे जी तो major tributary includes what, Beas river in India. Indus river system के बारे में भी मैंने बताया था कि भैया इंडस की कई सारी ट्रिब्यूटरीज हैं, तो रावी, व्यास, सतलज तो ये है ही है, फिर चेनाब और, और कौन कौन सी, एक और बची है जी आईसीजे, आरबीएस, आईसीजे तो झेलम, राइट। तो इस तरह से आप देखेंगे ये सारी की सारी ट्रिब्यूटरीज जो है इंडस की ट्रिब्यूटरी है, ये हमें देखने को मिलती है। क्लियर है। इंडस वाटर ट्रीटी के बारे में भी मैंने बताया था आपको कि 1960 में साइन करी गई थी, भारत और पाकिस्तान के बीच में साइन करी गई थी, और जो मध्यस्थता करी गई थी वो किसके द्वारा करी गई थी, तो मध्यस्थता करी गई थी वो करी गई थी, जल्दी बताओ, थोड़ा तेज बोलो, बताओ जल्दी, वर्ल्ड बैंक के द्वारा, वर्ल्ड बैंक के द्वारा, राइट। जिसमें ऊपर की जो अपर रिपेरियन रिवर्स थी, जैसे कि अगर आप देखें इंडस, झेलम और चेनाब, राइट, ये जो ऊपर की तीन रिवर्स है ये जो है जी पानी प्रोवाइड करेंगे जी पाकिस्तान को, और जो नीचे की तीन रिवर है रावी, व्यास और सतलज, ये जो देखने को मिलेगी जी पानी जो है नीचे देंगी। बस इतना अपन को याद रखना है। Is this very much clear जी, है कि नहीं है? तो ये सब जो चीजें मैंने आपको बताई ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Even I told you about the मुख्यमंत्री सुमंगला योजना, राइट, कन्या सुमंगला योजना, और इसके तहत मैंने जितना हो सकता था डेप्थ में बताया था कि भैया ये जो कन्या सुमंगला योजना है, जो कन्या सुमंगला योजना है ये फाइनेंशियल असिस्टेंस देगी पंद्रह हजार रुपए का। कितना है जी? पंद्रह हजार रुपए का। और ये सारी की सारी चीजें अपन लोगों ने पढ़ रखी थी, एक बार और पढ़ लो। आर्थिक रूप से कमजोर परिवारों की बेटियों की शिक्षा और उनके सुनहरे भविष्य के लिए उत्तर प्रदेश सरकार की ये योजना बहुत लाभकारी है। ये योजना का लाभ एक परिवार की अधिकतम दो बेटियों को दिया जाएगा। पहली किस्त लड़की के जन्म के समय दी जाएगी, दूसरी किस्त जो देखें लड़की के टीकाकरण के समय दी जाएगी, और नवजात बालिकाएं जिनका जन्म एक चार मतलब अप्रैल 2019 या उसके बाद हुआ है उन्हें 2001 मुफ्त धनराशि दी जाएगी। तो मुफ्त धनराशि दी जाएगी। और इस तरह से आप देखेंगे छठी क्लास में एडमिशन लेती हैं तो तीन हजार रुपए दिए जाएंगे, आठवीं कक्षा में पांच हजार रुपए दिए जाएंगे, इसके बाद जो कक्षा दस है उसमें सात हजार रुपए दिए जाएंगे, और बारहवीं पास कर लेती है तो उसको आठ हजार दिए जाएंगे। और सबसे आखिरी में सुमंगला योजना बहुत इंपॉर्टेंट स्कीम है, इस पे क्वेश्चन बन सकता है। सबसे आखिरी में अगर आप देखें तो इक्कीस साल की होगी तो शादी होगी, और शादी के बाद इसको दो लाख रुपए जो है दिए जाएंगे, दो लाख रुपए जो है दिए जाएंगे। Is this very much clear guys? Clear है? फातिमा बीबी जी के बारे में मैंने बता ही दिया है जी, ठीक है। ये पेरुमल मुरुगन साहब है, इनकी एक किताब है जी फायरबर्ड, और इसको जेसीबी प्राइज से नवाजा गया है। इसमें पच्चीस लाख रुपए जो है मिलते हैं, राइट। इस तरह से आप याद रख लेना। फिर हाल ही में आप देखेंगे India mission to ASEAN hosting ASEAN Indian millet festival in Jakarta, right. तो इंडिया का जो मिशन है जी आसियान में, ये देख रहा है जी, होस्ट कर रहा है जी ASEAN India millet festival that too in Jakarta. याद रखना है कि इसका जो मिलेट फेस्टिवल है देखने को मिल रहा है जी कहां पर जी, जकार्ता।
जकार्ता में, ठीक है। ये आपको याद रखना, मिलेट फेस्टिवल देखने को मिल रहा है जकार्ता, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रख लीजिएगा। फिर इसके अलावा तो कुछ खास है नहीं है जी, ये सब चीजें जो है जो मैंने को बताना था, है ना। सोनभद्रा टर्न्स एंड ऑल, तो ये सब turns over a new, uh, leaf attack 79,000 crore, इतना कोई खास नहीं है, ये मैंने बताना था, बता दिया है। एक्टिंग चीफ जस्टिस हम लोग देख चुके हैं जी। फिर farmer seek higher cane prices, right. तो ये दो चार चीजें हैं, जैसे आप देखो एक चीज और मैं बता देता हूँ, जो फार्मर है, अब ये नई न्यूज है, राइट। तो जो फार्मर्स होते हैं ना जी पंजाब हरियाणा वाले, अब ये शुगर केन, शुगर केन उगाते हैं। अब दो चीज होती है, एक होती है minimum support price, minimum support price, ये आप लोगों ने सुना होगा कि भैया सरकार ये बोल देती कि आप गेहूं उगाओ, आपका गेहूं जो है हम 100 रुपए का 10 किलो हम लेंगे ही लेंगे, या फिर मान के एक, एक एग्जांपल दे रहे हैं, 100 रुपए का 1 किलो के भाव से हम लोग लेंगे ही लेंगे एट एनी कॉस्ट, राइट। आप तो बस गेहूं उगाओ। अब एक होता है जी फेयर एंड रिम्यूनरेटिव प्राइस, ठीक है, जो कि सिर्फ और सिर्फ शुगर केन इंडस्ट्रीज वालों के लिए ही होता है। किसके लिए होता है? शुगर केन वालों के लिए ही होता है। तो जो प्राइस जिसमें क्या लिखा हुआ है जी, price which FCI offers to the farmers for their agricultural crops is called the MSP। और कौन ऑफर करता है जी? एफसीआई मतलब फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया। याद रखना है जी, खाद्य उद्योग जो है, फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया जो है वो इसको ऑफर करता है एफसीआई के प्राइसेस, वो एफसीआई के द्वारा एमएसपी के प्राइसेस, जिसको बोलते हैं जी न्यूनतम मूल्य दर, right, that is minimum support price. ये आपको याद रखना है guys, minimum support price generally higher than that of the market price, ये आपको देखने को मिल जाता है, राइट। फिर एफआरपी जो है जी एक मिनिमम प्राइस है जो शुगर मिल्स जो है they have to pay to the farmers for their sugar cane, कि शुगर मिल्स को ये देना पड़ेगा एफआरपी एटलीस्ट, राइट। तो दोनों में बस नाम का थोड़ा बहुत डिफरेंस है। यहाँ पर शुगर केन मिल जो ओनर्स होते हैं जी वो देंगे, राइट, और यहाँ पे ऊपर सरकार खुद एफसीआई खुद लॉन्च करती है, ये अपन को देखने को मिलता है। I hope you have enjoyed this class guys. तो ये काफी लंबी हम बोल सकते हैं जी क्लास थी जिसमें हम लोगों ने पूरे हफ्ते भर के सारे के सारे current affairs झटके में बिल्कुल कवर कर रहे हैं और मोर देन 100 प्लस न्यूज जो है जी फटाफट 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 हम लोगों ने कवर कर ली है। I hope you are satisfied. देखिए द थिंग इज दैट कि सैटरडे की क्लास आपको लगेगा कि इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन this is the most important class, क्योंकि मेरा फोकस जो है जी, जो मैं आपको पढ़ा रहा हूं ना, आप कभी भूले ना, ठीक है। Aman Namdev is always with you. जब भी आपको लगता है मैसेज करिए, टाइप करिए, भेज दीजिए जी मैसेज, ठीक है। मैं हमेशा आपके साथ हूं, कहीं पर भी प्रॉब्लम हो तो कई बच्चों के तकरीबन पर डे मेरे पास 50 से 100 बच्चे मैसेज करते हैं पर डे, राइट, और मैं सबका जवाब दे देता हूँ, ठीक है। तो जैसा भी लग रहा है आपको तो पर्सनल लेवल पे आप चाहें तो मेरे को मैसेज कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जब मेरे को टाइम मिलेगा that time I am going to you like discuss with you, because you like I know that मेरे, मैं कई बार मैं भी इन समस्याओं से जूझा हूँ। जब मैं तैयारी कर रहा था तो मेरे दिमाग में भी बहुत सारी चीजें उथल पुथल होती रहती थी, क्या करें कैसे करें, लेकिन क्या करें कैसे करें, ये सब चीजें जो हैं जी सॉल्व हो जाएंगी। और सॉल्व कैसे होंगी? जब हम लोग स्टेबल रहेंगे। So that's all from my side guys, I hope you enjoyed this lecture. Thanks a lot guys for listening as usual very patiently and peacefully. Bye bye, take care. धन्यवाद जी, धन्यवाद।